जीला कांगडा के इंतरगत विश्विख्यात शीव मंदिर बैजनात में श्रावन मास के प्रथम सोमवार को शुरदालियों की भारी भी डूमरी हजारों शीव भक्तों ने प्राचीन पवित्र शीवलिंग के दर्शन किये आज सुबह तीन बजे से ही शीव भक्तों का आवगमन शुरू हो गया शीव भक्तों की तरी भीड थे कि बोले नात के दर्शन के लिए चार-चार घंटों तक समय लग गया इस बार प्रशासन वं मंदिर ट्रस्ट के सदस्यों की सूज भूस से भक्तों की लाइनों की ववस्था मंदिर के उद्यान में की गई थी भीड का यह आलं था कि सुबह चार बजे से मंदिर के मुखे गेट से उद्यानों में चारो तरफ लोगों की लाइने ही लाइने थी यही नहीं खीर धंगा गाट में भी सुबह चार बजे भक्तों की कापी भीड दिखाई दी यहाँ पर सनानकर हरजारों ने भोले नात के दर्शन किये मंदिर परीसत में शीव भक्तों द्वारा भंडारों का भी आयोजन किया गया जिसमें लोगों ने परसाद ग्रहन किया तीन बजे सुबह मंदिर के कपाड़ खुले और कपाड़ खुलने के साथ ही भारी मात्रा में लोगों ने जर्शन करना जूर कर दिये साड़े पांच बजे हमने आती की और उसके बाद से जैसा आप देख रहे हैं इसके पूरे नाल में पूरा रशैस और पूरी लाइनों की विवस्ता जो इस विवस्ता है वो पार्क के अंदर करी हुई है और लंगर की विवस्ता भी है सुबह से चाय पानी के और इसके खी बारा बजे हैं और बारा बजे तक मुझे लगता है कि चारीस तीस चारीस अजाल लोग जो है वो सदालू दर्शन करके चले गए हैं परशाशन की तरह से बड़ी चाक चोबंद विवस्ता की गई है इसको मंदर को फूलों से लाइटों से और टेंट से सजाया गया है ताक यात्रियों को बरेशानी ना हो बारिश में ऐसे ही लेटेस ख़बरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए जात्रियों कर दो बड़ के लिए घुड़ agonेट में श्मनी ना चे सब्सक्राइब momencie यातल रषक बेलर केवस्ता हा थाद़ीं